चालीस Cooking tips आपको मास्टर शेफ बना सकता है। सबसे पहले Cooking tips है, पकोड़े बनाते वक्त उसमें थोड़ा सा चावल आटा मिला दे, पकोड़े ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। दूसरा Cooking tips है, कोई भी मीठी डिश बनाते वक्त उसमें एक चुटकी नमक डालें, इससे स्वाद और ज़्यादा उभर कर आएगा। तीसरा Cooking tips है, चावल बनाते वक्त इसके पानी में एक चम्मच घी और कुछ बूंदे नींबू के रस की डालें, इससे चावल खिले खिले और बिल्कुल सफ़ेद बनेंगे। चौथा Cooking tips है, किसी भी ग्रेवी का स्वाद बढ़ाने के लिए प्याज भूनते वक्त उसमें आधा छोटा चम्मच चीनी डालें। चीनी कैरमलाइज होकर ग्रेवी को अच्छा कर देगी और स्वाद भी। पांचवा Cooking tips है, पूरियों को बेलकर तलने से पहले 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें, इससे पूरी फ्राई करते वक्त ज़्यादा तेल नहीं सोखेगी। छठवां Cooking tips है, सूजी को हलवे के लिए भूनते वक्त इसमें आधा चम्मच बेसन की मिला दे, इससे हलवे में हलवे का स्वाद दोगुना हो जाएगा। सातवां Cooking tips है, किसी भी ग्रेवी में अगर तेल या घी ज़्यादा हो जाए तो उसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज या फ्रीज़र में रख दे, ऊपर तैर रहा तेल जम जाएगा और आप आसानी से उसे निक आसानी से उसे निकाल कर फेंक सकते हैं। आठवां Cooking tips है, भिंडी अगर हर बार चिपचिपी बनती है तो इसे पकाते वक्त कुछ बूंदे नींबू के रस की डाल दे, इसका चिपचिपापन चला जाएगा। इसके अलावा आप भिंडी पकाते वक्त एक चम्मच भुना हुआ बेसन भी डाल सकते हैं। नौवां Cooking tips है, ऑमलेट बनाने के लिए अंडा फेंटते वक्त उसमें दो चम्मच दूध मिला दे, इससे ऑमलेट सॉफ्ट और फ्लफी बनेगा। दसवां Cooking tips है, बिना अंडे का सॉफ्ट और फ्लफी केक बनाने के लिए केक के बैटर में पके केले और दही के साथ बनाएं। ग्यारहवां Cooking tips है, हरी मिर्च की डंठी तोड़कर फ्रिज में रखने से हरी मिर्च अधिक समय तक ताज़ा बनी रहती है। बारहवां Cooking tips है, दूध फाड़ने के बाद दूध का पानी फेंकें नहीं, क्योंकि उसका इस्तेमाल आप दोबारा से दूध फाड़ने में कर सकते हैं या फिर आटा गूंथने में भी कर सकते हैं। तेरहवां Cooking tips है, गोभी और आलू को पहले अलग-अलग दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करें। इससे सब्जी बनाते वक्त ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और सब्जी अच्छी बनेगी। चौदहवां Cooking tips है, गोभी को धीमी आंच पर ढककर बहुत देर तक ना पकाएं। यही कारण है कि गोभी बहुत जल्दी पक जाती है। पंद्रहवां Cooking tips है, फ्रिज को खुशबूदार बनाने के लिए पुदीने के कुछ पत्ते फ्रिज में रख दें। सोलहवां Cooking tips है, गोभी और आलू को एक साथ फ्राई न करें। इससे गोभी ठीक से नहीं पकती है और आलू भी ढंग से फ्राई नहीं होंगे। सत्रहवां Cooking tips है, कुछ लोग गोभी को पहले पानी में उबालते हैं, लेकिन ऐसा करने से उसका सारा फ्लेवर ख़राब होता है। इस इतना ही नहीं, वह जल्दी पक भी जाती है। ऐसा करने से बचना चाहिए। अठारहवां Cooking tips है, बोतल साफ करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप पानी की बोतल में गर्म पानी और एक से दो चम्मच डिश सोप डाल दें। ऐसा करने से पानी की बोतल भर जाएगी। अब बोतल को रात भर रखा रहने दें। सुबह बोतल को पानी से धोएँ। आपकी बोतल बिल्कुल नई बोतल की तरह दिखेगी। उन्नीसवां Cooking tips है, गोभी का स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें हींग और कस्तूरी मेथी ज़रूर डालें। गोभी गैस बनाती है और हींग से गैस नहीं बनती। वही कस्तूरी मेथी स्वाद को दोगुना बढ़ करती है। बीसवां Cooking tips है, अपने भोजन को कई बार गर्म करने से बचें क्योंकि इससे उसमें पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं। इक्कीसवां Cooking tips है, पालक या अन्य पत्ती वाली सब्जियों को पकाते समय उनमें उन्हें बहुत ही कम समय पकाएँ। यह उनके पोषक तत्वों को बनाए रखने में मदद करता है। बाईसवां Cooking tips है, जैसे ही आप सब्जियों को काटते हैं वैसे ही उन्हें पका लेना चाहिए क्योंकि उनकी कोशिकाओं में विटामिन और मिनरल्स होते हैं। तेईसवां Cooking tips है, सब्जियों को पकाते समय बेकिंग सोडा का उपयोग न करें। हालाँकि यह सब्जियों के रंग को बनाए रखने में मदद करता है और साथ ही खाना पकाने की प्रक्रिया तेज करता है, लेकिन सब्जियों की विटामिन सी कंटेंट को नष्ट कर देता है। चौबीसवां Cooking tips है, सब्जियों को जब भी छीलने की बारी आए तो उसके छिलके को बेहद पतला छीले। इसकी वजह यह है कि सब्जियों और फलों में पोषक तत्व छिलके के ठीक नीचे ही होते हैं। पच्चीसवां Cooking tips है, यदि आप सब्जियों को लंबे समय तक पानी में भिगोकर रखते हैं तो इसके लगभग 40% विटामिन और मिनरल्स खो जाते हैं। छब्बीसवां Cooking tips है, पूरी मिक्सी को साफ़ करने के लिए सिरका, नींबू का रस या मीठा सोडा एक स्प्रे बॉटल पर भर के स्प्रे करें और 10 मिनट के लिए ऐसे ही रख दें। उसके बाद मिक्सी को साफ कपड़े में साफ करें, मिक्सी चमक उठेगी। सत्ताईसवां Cooking tips है, अचार जल्द खराब होने का मुख्य कारण यह भी होता है कि लोग अचार बनने के बाद उसे बार-बार हाथ लगाकर निकालते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, उससे अचार जल्दी ही ख़राब हो जाती है। अट्ठाईसवां Cooking tips है, खाना बनाते वह समय लोग इसलिए ज़्यादा तेल डालते हैं ताकि सब्जियां कढ़ाई में चिपके नहीं। इसके बजाय अलग नॉन स्टिक पैन या कढ़ाई में खाना पकाया जाए तो कम तेल में ही काम हो जाएगा। उनतीसवां Cooking tips है, हमेशा सब्जियों को पहले धोएं और फिर उन्हें काट लें। पहले काटने और फिर धोने से फूड से पोषक तत्व छीन जाता है। तीसवा Cooking tips है, यदि चावल बच गए हो तो उसमें सूजी, नमक, खट्टा दही और गर्म पानी डालकर मिक्सी में पीस लें और इस मिश्रण से इडली बना लीजिए। इक्कीसवां, इकतीसवां Cooking tips है, गुलाब जामुन घी में बनाते समय दो चम्मच खाने का तेल भी मिला दे, इससे गुलाब जामुन पर तेल की परत नहीं जमेगी। बत्तीसवां Cooking tips है, जब भी भटूरे बना रहे हो तो मैदे में रवा मिलाकर भटूरे बनाएं, इससे बेलने में तो सुविधा होगी भी, भटूरे का जायका भी बढ़ेगा। तैंतीसवां Cooking tips है, दूध जमाने के समय जामन लगाकर दूध को फेंट कर रखें, इससे दही अच्छा जमेगा। गर्मी के दिनों में दूध गुनगुना ही रख कर जामन कर कम डालें, इससे दही खट्टा नहीं होगा। ठंडी के दिनों में दूध अपेक्षा थोड़ा सा गर्म रख कर जामन भी थोड़ा सा ज़्यादा डालें, दही अच्छा जमेगा। चौंतीसवां Cooking tips है, केक बनाते समय डिब्बे के अंदर फॉयल पेपर बिछा दे, चिकनाई कम लगेगी और केक तले में चिपकेगा नहीं। पैंतीसवां Cooking tips है, फ्रिज में फॉयल पेपर छिप बिछा कर रखें, इससे बर्फ़ की ट्रे या दूसरा जो भी सामान हो वो निकालने में आसानी होगी। छत्तीसवां Cooking tips है, पालक पनीर के लिए पालक उबालते समय आधा कप दूध और चुटकी भर खाने का सोडा डाल दें, रंग हरा आएगा। थर्टी सेवन और Cooking tips है, पनीर ज़्यादा समय तक ताज़ा रखने के लिए पनीर को पानी में डुबोकर बर्तन फ्रिज में रखें। अड़तीसवां Cooking tips है, दूध फटने का आभास हो रहा हो तो इसमें एक चम्मच पानी में आधा चम्मच खाने का सोडा मिला मिलाकर डाल दे, इससे दूध फटेगा नहीं। उनतीसवां Cooking tips है, उनचालीसवां सॉरी, डोसा या किसी भी प्रकार के चीले का घोल तवे पर डालने से पहले तवे पर पानी के छींटे मारे, डोसा या चीला तवे पर नहीं चिपकेगा। चालीसवां Cooking tips है, गूंदे हुए मैदे की छोटे छोटे आकार की मठरी को तलने से पहले इसे थोड़ी देर के लिए सुखा दे, उसके बाद में तले तो आपकी जो ये है अच्छी से तली जाएगी। Thank you so much.